Hey what's up guys, welcome back to Motofy Vlogs. So आज का वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाला है क्योंकि आज हमारे पास है handle bar grip wraps from Trip Machine. So ये प्रोडक्ट मैं अपने बुल्टू पे इंस्टॉल करने वाला हूँ। यस, बुल्टू को सरप्राइज देंगे आज हम। ऑल्सो इस वीडियो में काफ़ी सारी डिटेल्स दूंगा इस प्रोडक्ट के बारे में, इसके Unboxing, रिव्यू एंड साथ ही साथ प्रोज एंड कॉन्स के बारे में भी बात करेंगे। सो, अगर आप ये लेना चाह रहे हैं तो मेक श्योर आप इस वीडियो के अंत तक ज़रूर देखिए और हमेशा की तरह बेस्ट बाय लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। साथ ही साथ ट्रिप मशीन के अभी पंद्रह परसेंट ऑफ सेल चल रही है, so make sure you check out that also. हमेशा की तरह लिंक सारे आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। And with that being said, let's get started. So guys, ये है प्रोडक्ट। तो सबसे पहले इसकी Unboxing कर लेते हैं। Alright guys, so let's open this up and यहाँ पे नाइफ यूज़ करते हुए इसको खोल लेते हैं हम जल्दी से। सो गाइस देख सकते हो काफ़ी सही पैकेजिंग है। Let's open this. Alright, तो ये मैंने टोबैको ब्राउन कलर लिया है। बेसिकली आप देख सकते हो सीट से मैच करेगा ये। सो बेसिकली मैंने सीट से मैच करता हुआ कलर लिया है। इसमें आपको तीन चार वेरिएंट्स और मिल जाते हैं, जैसे ब्लैक है and cherry red, army green and जैसे बहुत सारे कलर्स मिलते हैं। इसके अलावा यहाँ पे आपको मिलेगा ट्रिप मशीन का ये एक स्टिकर, thank you note है I guess. Alright, this is a thank you note. यहाँ पे आपको थ्री एम टेप मिलता है एक्स्ट्रा। लेकिन यहाँ पे कुछ पैम्पलेट्स वगैरह हैं, how to clean and सारे प्रिकॉशन मेजर वगैरह सारे दिए हुए हैं यहाँ पे। ये हैं अपने हैंडल बार ग्रिप रैप्स। यहाँ पे थ्री एम टेप लगी हुई है। Seems like genuine leather. Let's see कैसे लगता है अप्लाई करने के बाद। थोड़ा सा कलर डिफरेंस है, मे बी बाद में शायद सिमिलर uh, आ जाए। और थोड़ा सा I think colour difference है। There you have the logo of the Trip Machine. And also बात करें अगर इस प्रोडक्ट की तो बेसिकली
जैसे जैसे ये एज होता जाएगा टाइम के साथ और अच्छा दिखेगा, टेक्सचर, कलर, शाइन और ज़्यादा एनहांस होता रहेगा, which is the best part अगर आप अपनी बाइक को एक क्लासी विंटेज लुक देना चाहते हो।
So before applying this on your handle bar, make sure the handle bar is properly cleaned. इसके लिए मैं यूज़ करूँगा ये क्लॉथ एंड साथ ही साथ मेरे पास यहाँ पे है विस्ता कार केयर का ड्राई क्लीन। सो यहाँ पे मैं इसको थोड़ा सा स्प्रिंकल कर लूँगा।
और इसको प्रॉपरली क्लीन करना है इस तरह से, एंड मेक श्योर कि प्रॉपरली क्लीन हो, कोई भी डस्ट यहाँ पे ना हो। यहाँ पे देख सकते हो मैंने अच्छी तरह इसको क्लीन कर लिया एंड ये बिल्कुल क्लीन हो चुका है। उसी तरह मैं इस तरफ भी कर लूँगा। तो यहाँ पे मैंने थोड़ा सा स्प्रे किया और इसको प्रॉपरली ऐसे क्लीन कर लेना है। तो गाइस सरफेस जितना स्मूथ होगा उतनी अच्छी सी एप्लीकेशन होगी एंड थ्री एम टेप अच्छी तरह से चिपकेगा। सो, यहाँ पे क्लीनिंग प्रोसेस काफ़ी इंपॉर्टेंट है, अगर आप इसको स्किप कर देंगे तो मे भी शायद इतनी अच्छे से आ, वो स्टिक ना हो। सो, यहाँ पे मैं प्रॉपरली इसको क्लीन करूँगा। इस तरह से क्लीन कर लिया मैंने।
अब अप्लाई करते हैं अपने हैंडल बार पे ये वाले ग्रिप रैप्स।
सो प्रोसेस काफ़ी सिंपल है, आपको एक एंड यहाँ पे अप्लाई करना है एंड इसके बाद बस रैप करते जाना है इसके अराउंड। मेक श्योर ये वाला पॉइंट जो है जहाँ लोगो आता है ये ऊपर आए इस तरह से, एंड इसके बाद आपको फर्दर रैप करते जाना है एंड जो भी एक्स्ट्रा रहेगा उसके बाद आपको कट करना है। ठीक है, निकाल दिया इस तरह से।
सो, आप देख सकते हैं थ्री एम टेप लगाने के बावजूद यहाँ से ये थोड़ा लूज़ है, तो ऐसे में आप फेविक्विक का यूज़ कर सकते हो। बस थोड़ी देर यहाँ पे होल्ड करके रखना होगा एंड ये प्रॉपरली स्टिक हो जाएगा। एंड गाइज आपको ये सेम प्रोसेस दूसरे वाले हैंडल बार पे भी करना होगा। सो फाइनली गाइज आप देख सकते हो मैंने यहाँ पे दोनों हैंडल बार पे इंस्टॉल कर लिया ये हैंडल बार ग्रिप्स। एंड बहुत सारे लोगों का ये क्वेश्चन रहता है कि क्या इन ग्रिप्स को लगाने से वाइब्रेशन रिडक्शन होती है। सो, मैंने उस पर्पज़ से इसको इंस्टॉल नहीं किया है क्योंकि मुझे पता है वाइब्रेशन आपको यहाँ पे कोई इफेक्ट नहीं करता है। वाइब्रेशन जैसी है बाइक की वो रहेगी, बस यहाँ पे क्योंकि आप आ, एक लेयर यहाँ पे आ गई है, इसके साथ आप ग्लव्स पहनोगे तो थोड़ा बहुत आपको वाइब्रेशन वैसे ही कम मिलता है, बट इनको लगाने से वाइब्रेशन रिडक्शन नहीं होती है। My sole purpose of installing these is just to get the vintage classy look of motor bike. So देख सकते हो काफ़ी अच्छा लग रहा है ये, है ना। बात कर लेते हैं कुछ एडवांटेजेस एंड डिसएडवांटेज की। तो स्टार्ट करेंगे सबसे पहले एडवांटेजेस से। तो सबसे पहले एडवांटेज यहाँ पे मिलता है वो खुद ही बता सकते हो आप देख के, ये है विंटेज क्लासी लुक जो आपको मिलता है यहाँ पे, cafe racer style look. So ये काफ़ी अच्छा लगता है, मतलब आप फ्रंट लुक देखो कितना सही लग रहा है।
So this is the main aim of installing these handle bar grip wraps. And also seat के साथ अभी आप देख रहे होगे थोड़ा बहुत मिसमैच है, बट बाय the time जैसे जैसे ये ओल्ड होता जाएगा और इसके ना कलर और डार्कन अप हो जाएगा। तो सेकेंड एडवांटेज जो आपको यहाँ पे मिलता है वो है परफेक्ट फर्म ग्रिप। जब भी आप कभी आप ग्लव्स पहन के राइड करोगे तो आपको एक अच्छी ग्रिप मिलेगी। सो थर्ड पॉइंट यहाँ पे है कि ये काफ़ी ईजी टू इंस्टॉल है, you can do it by yourself. सही से इंस्ट्रक्शन फॉलो करने हैं बस, और चाहे तो आप इजीली रिप्लेस भी कर सकते हो। बेसिकली बस इसको रैप खोलना है या दूसरा कलर का या जो भी आप दूसरा इंस्टॉल करना चाहते हो कर सकते हो, बहुत ईजिली से होता है। आपका जो मेन जो ये ग्रिप होते हैं उन पर कोई इफेक्ट नहीं होता, बस एक कवरिंग है। फोर्थली यहाँ पे आपको वाटर रेपेलेंट कोटिंग दी गई है, तो लाइट रेन और ऐसे कंडीशन में ये थोड़ा बहुत प्रोटेक्शन देगा एंड यहाँ पे इतनी ईजी ये डैमेज नहीं होगा, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। एंड अगर आप चाहें तो लेटर ऑन यहाँ पे वाटर रेपेलेंट कोटिंग कर सकते हो। ऐसे लेदर प्रोडक्ट आते हैं जो आपको सिंपली स्प्रे करना होता है, सो मैं उनके links डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो आप चाहें तो वहाँ से परचेज कर सकते हो। सो गाइस डिसएडवांटेज की बात करें तो सबसे पहला डिसएडवांटेज जो मुझे लगता है वो है इसकी क्वालिटी। टेप की थ्री एम टेप यहाँ पे जो आपको मिलती है वो इतनी अच्छी क्वालिटी का नहीं है एंड आपको फेविक्विक वगैरह आपको यूज़ करना ही पड़ता है एंड पे, क्वालिटी अच्छी नहीं है। साथ ही आपको सिर्फ दो ही टेप मिलते हैं, जो कि अगेन अच्छी बात नहीं है, because अगर आपको कोई भी एडजस्टमेंट करने पड़ेंगे तो आप नहीं कर सकते हो। तो again that is a disadvantage. Secondly बात करें यहाँ पे क्लीनिंग एंड मेंटेनेंस की, तो यहाँ पे आपको काफ़ी ध्यान रखना पड़ेगा प्रोटेक्शन एंड केयर के लिए। तो डर्ट, ग्रीस एंड ऑयल जैसा कोई भी चीज़ यहाँ पे अगर एक्यूमुलेट होगा, धीरे धीरे ये हार्डन हो जाएगा और इसके बाद ये स्लिपरी यहाँ पे ग्रिप इतनी अच्छी नहीं बनेगी। सो मेक श्योर ये क्लीन हो, प्रॉपरली मेंटेन रहना बहुत ज़रूरी है। क्लीनिंग एंड मेंटेनेंस केयर करना बहुत ज़रूरी है इसका। तो अगेन this is like आपको केयर, एक्स्ट्रा केयर करनी पड़ेगी, तो वो एक डिसएडवांटेज मैं मानूंगा यहाँ पे। Thirdly, if you are someone who doesn't like wearing gloves, probably this is not the right product for you, because bare hand आपको यहाँ पे अच्छी ग्रिप नहीं मिलने वाली। एंड साथ ही साथ क्योंकि हमारे हाथ में डर्ट एंड स्वेट और ऑयल, ग्रीस वगैरह जैसी चीज़ें एक्यूमुलेट होती हैं, तो ये चीज़ें यहाँ पे भी आ, लग जाएंगी, उसकी वजह से ये चीज़ हार्ड हो जाएगी एंड लेदर की क्वालिटी डिग्रेड हो जाएगी एंड धीरे धीरे ये स्लिपरी बन जाएगा बिल्कुल, तब ग्रिप और भी ख़राब हो जाएगी। तो अगर आप ग्लव्स नहीं पहनते हो, this is not the right product for you guys. You can go for rubber और foam based product. So last but not the least, यहाँ पे आपको वाटर रेजिस्टेंट कोटिंग दी गई हुई है, बट अगर आप हैवी रेन या वॉशेस करते रहोगे बाइक रेगुलरली एंड ये चीज़ एक्सपोज रहेगा वाटर से, सो लंबे टाइम तक एक्सपोज रहने पे ये लेदर स्वेल हो जाएगा और वो बहुत जल्दी ख़राब हो जाएगा। सो, यहाँ पे वाटर से प्रोटेक्शन भी ज़रूरी है एंड उसके लिए आप प्रोडक्ट्स यूज़ कर सकते हो, leather cleaner and shiner use कर सकते हो ताकि इसकी लाइफ मेंटेन रहे। So you can use that product, मैं links डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, so you can check that out also. So yeah guys, that's about it. I hope आपको वीडियो पसंद आया। अगर आया तो ज़रूर से वीडियो को लाइक कीजिए and don't forget to share and subscribe to this channel if you haven't done yet. Also आप लोग मुझे फॉलो कर सकते हो फेसबुक एंड इंस्टाग्राम पे, नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको सारे links मिल जाएंगे। And with that it's a wrap and I will see you guys in the next video.
Hey what's up guys, hello. ये है ट्रिप मशीन का गिफ्ट रैप्स। इस प्रोडक्ट कहाँ गया भाई?